दोस्तों बहुत सारे छात्र थे जो कि यहाँ पे I T I का कोर्स करना चाहते थे और I T I के लिए यहाँ पे इंतजार कर रहे थे कि कब से हमारा यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन होने वाला है। तो उन सभी छात्रों के लिए बड़ी अपडेट यहाँ पे निकल के आ रही है, बड़ी खुशखबरी निकल के आ रही है कि आप लोग का ऑफिशियल नोटिस जो यहाँ पे जारी हो चुका है कि कब से कब तक आप लोग यहाँ पे I T I के लिए यहाँ पे ऑनलाइन अप्लाई कीजिएगा। अगर आप I T I में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप लोग यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन का जो डेट है वो यहाँ पे जारी कर दिया गया है। तो मैं आप लोग को ऑफिशियल नोटिस के माध्यम से जानकारी देने वाला हूँ कि कब से कब तक आप लोग का जो यहाँ पे आवेदन है वो होने वाला है और किस तरीके से आप लोग यहाँ पे I T I में आवेदन होने वाला है। तो जितने भी छात्र यहाँ पे I T I का यहाँ पे तैयारी कर रहे थे, I T I admission यहाँ पे इंतजार कर रहे थे, तो उनके लिए जो बड़ी अपडेट यहाँ पे रहने वाली है। तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा, मैं आप लोग को जो ऑफिशियल नोटिस के माध्यम से यहाँ पे जानकारी देने वाला हूँ। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर दबा के हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए इस वीडियो को, जितना हो सके शेयर कीजिए ताकि और भी लोगों को जानकारी मिल सके। चलिए शुरू करते हैं अपना आज के वीडियो। तो यहाँ पे आप देख पाओ दोस्तों मेरे पास ऑफिशियल नोटिस पड़ा हुआ है जिसमें कि आप लोग यहाँ पे I T I admission के लिए जानकारी दिया गया है। तो ये नोटिस आप लोग का चौदह चार दो हजार तेईस को यहाँ पे जारी किया गया, यानी कि आज ही आप लोग का नोटिस जारी किया गया है। और यहाँ पे बताया गया है कि औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान प्रतियोगिता परीक्षा यानी कि I T I C A T के लिए आप लोग यहाँ पे जो है नोटिस जारी किया गया है। यहाँ पे बताया दोस्तों कि बिहार राज्य के सभी सरकारी औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान यानी कि जो भी आप लोग का सरकारी I T I college है के विभिन्न पाठ्यक्रमों में प्रवेश हेतु बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा पार्षद द्वारा आयोजित की जाने वाली औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान प्रतियोगिता परीक्षा दो हजार तेईस के लिए निर्धारित प्रपत्रों में ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। यानी दोस्तों यहाँ पे क्या है कि जो भी आप लोग का I T I का सरकारी कॉलेज है उसमें अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको जो है इस एग्जाम को देना होगा। तो उसके लिए जो है आप लोग यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन लिया जा रहा है, उसका आप लोग का एग्जाम होगा। एग्जाम में अगर आप यहाँ पे पास करते हो आप लोग यहाँ पे जो है एडमिशन ले सकते हैं सरकारी I T I college में। तो उसके लिए जो है आप लोग यहाँ पे नोटिस जारी किया गया है। यहाँ पे बताया गया कि औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान प्रतियोगिता परीक्षा यानी कि I T I C A T दो हजार तेईस का आयोजन जो है ग्यारह छह दो हजार तेईस को किया जाएगा। यानी कि ग्यारह छह दो हजार तेईस को आप लोग यहाँ पे जो प्रतियोगिता परीक्षा है वो यहाँ पे होने वाली है। इसका जो ऑनलाइन आवेदन का रजिस्ट्रेशन डेट है वो पंद्रह चार यानी कल से आप लोग का जो ऑनलाइन आवेदन है वो यहाँ पे शुरू कर दिया जाएगा। और इसका जो ऑनलाइन आवेदन जो है तेरह पांच दो हजार तेईस तक यहाँ पे चलने वाला है, यानी कि अगले महीने तेरह तारीख तक आप यहाँ पे आवेदन कर पाइएगा। यहाँ पे जो है आप लोग का वेबसाइट दिया गया, इस वेबसाइट के माध्यम से आप लोग यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। और भी थोड़ा बहुत यहाँ पे जानकारी दिया गया। तो इस तरीके से आप लोग का जो ऑफिशियल नोटिस है वो यहाँ पे जारी कर दिया गया है I T I admission के लिए। तो अगर आप I T I में एडमिशन लेना चाहते हैं, अगर आप सरकारी I T I college में यहाँ पे एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको जो है इस एग्जाम को देना होगा। इसका जो फॉर्म है वो कल से भरना यहाँ पे शुरू हो जाएगा। कल से आप लोग जो है इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। फॉर्म कहां से आप लोग को भरना है वो मैं आप लोग को यहाँ पे बताता हूँ।
तो I T I में ऑनलाइन आवेदन करने के लिए या फिर जो है इसका नोटिस डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको करना क्या होगा, आपको अपने गूगल में टाइप करना है वाई टी डी सी। आप यहाँ पे जो वाई टी डी सी देख रहे हैं ये आपको अपने गूगल में टाइप करना है। सबसे पहला जो लिंक मिलेगा उस पर क्लिक करके आपको इस वेबसाइट पे चले आना है। फिर आपको थोड़ा सा नीचे आना है, यहाँ पे लेटेस्ट अपडेट, सरकारी योजना और लेटेस्ट जॉब का ऑप्शन मिलेगा। लेटेस्ट अपडेट में आप लोग को चेक करना है, थोड़ा सा नीचे चेक कीजिएगा, Bihar I T I admission दो हज़ार तेईस। यहाँ पे अगर आप लोग को नहीं मिलता है तो यहाँ पे जो है आप जो सर्च कर सकते हैं बिहार I T I लिखकर बिहार और यहाँ पे I T I आप लोग को लिखना है और सर्च करना है। तो कुछ इस तरीके से आप लोग यहाँ पे जो लिंक है वो देखने को मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पोस्ट का डायरेक्ट लिंक जो वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से क्लिक करके आप डायरेक्टली इस पोस्ट पे आ सकते हैं। फिर आप लोग को नीचे करना है, यहाँ पे मैंने जो बहुत सारा जानकारी दे रखा है, आपको सबसे नीचे आना है। सबसे नीचे आने के बाद यहाँ पे जो है आप लोग को इंपॉर्टेंट लिंक्स का ऑप्शन मिलता है और यहाँ पे ऑनलाइन अप्लाई का लिंक है, यहाँ से आप लोग ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। और चेक ऑफिशियल नोटिफिकेशन का ऑप्शन है, क्लिक पे क्लिक करके आप इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप यहाँ पे ऑनलाइन अप्लाई भी कर पाइएगा। मैंने आप लोग को यहाँ पे जानकारी दे दिया है। आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक इस वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ ही शेयर कीजिए इस वीडियो को ताकि और भी लोगों को जानकारी मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट में, तक के लिए धन्यवाद।